आपने इससे पहले लाखों चीज़ें ऐसी देखी होंगी जो इंसानों ने बनाई होंगी, लेकिन जिन्नातों से बनाई हुई चीज़ आप लोगों ने नहीं देखी होगी। ये वो जगह है जो Jinnato Ne Apne Hath Se Banayi है। जिन्नातों के हाथ से बनी हुई चीज़ की आज आप लोग ज़ियारत करने वाले हैं। तो सभी लोग अपने अपने दिल में जो भी दुआ है वो मांग लें। इस दरगाह को सिर्फ देखने से ही बिगड़े काम बन जाते हैं। यहाँ पर आज भी इस जगह पर जिन्नातों का असर मौजूद है। ये वो जगह है जहाँ की ज़ियारत करने के लिए लोग तड़पते हैं। अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो बड़ी किस्मत वाले हैं। ये जगह कहाँ पर मौजूद है वो मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, तो आप लोग वीडियो पूरी देखना। इनकी क्या क्या करामातें हैं वो हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो को मत छोड़ना, वीडियो पूरा देख लेना। मैं इससे पहले यहाँ पर आया था, आके चला गया था, कुछ चीज़ें मैं इसके अंदर लिख के गया था, वो चीज़ें आज भी इसके अंदर लिखी हुई हैं। और जिस दिन से मैंने इसके अंदर लिखी हैं उस दिन से मेरे चैनल में भी बरकत हुई, मेरी कमाई में भी बरकत हुई और मेरे घर में सारी परेशानियां भी ख़त्म हो गई। Jinnato ने ये चीज़ अपने हाथों से बनाई है। ये गोल गोल जिन्नातों के हाथों की उंगली के निशान है इस तरीके के। बड़े किस्मत वाले हैं अगर इस जगह को देख रहे हैं। ये जगह किसी को नसीब नहीं होती है। यहाँ पर बैठ के जो भी दुआ मांगी जाती है वो कबूल होती है। तो अब मैं आप लोगों के लिए इस जगह पर बैठकर, इस पाक जगह पर बैठकर दुआ करता हूँ।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं आप लोगों को फिर से उस जगह पर लेकर जा रहा हूँ। इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था Jinnato Wali Dargah के बारे में, लेकिन हम लोगों ने वहाँ पर ड्रोन नहीं उड़ाया था और हम लोगों ने वहाँ की लोकेशन आप लोगों को नहीं बताई थी प्रॉपर किस तरीके से आप लोग वहाँ पर जाएंगे। असल में वो दरगाह ऐसी है जहाँ पर आज भी जिन्नातों का असर है, यानी कि वो दरगाह जिसको Jinnato Ne Apne Hath Se बनाया, वहाँ पर कोई भी शख्स किसी भी मुराद को लेकर जाता है और खाली उस दरगाह की ज़ियारत कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से कभी भी वो शख्स खाली लौट कर नहीं आता है। तो आज हम उसी जगह पर जाने वाले हैं और आप लोगों को उस जगह की ज़ियारत करवाने वाले हैं। उस जगह को देखकर आप लोग जो भी दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला उन दादा मियाँ के सदक़े में कबूल होगी। और सबसे बड़ी बात तो ये आती है कि वो जगह जहाँ पर Jinnato Ne Apne Hath Se बनाया, तो क्या आप लोग ऐसी जगह की ज़ियारत नहीं करना चाहेंगे? तो आइए दोस्तों, हम आप लोगों को यहाँ पर ज़्यादा बोर नहीं करेंगे, सीधे हम आप लोगों को लेकर चलते हैं उस दरगाह पे और आप लोगों को ज़ियारत करवाते हैं। आप लोग कोई एक मकसद अपने दिल में सोच लीजिए, जो भी आपके दिल में हाजत है, तमन्ना है, उसको अपने दिल में सोच लीजिए और फिर आप लोग देखना इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज आप लोगों की तमाम मुरादें अल्लाह तबारक व तआला उन दादा मियाँ के सदक़े में कबूल फरमा लेगा। आज आप लोग मायूस नहीं होंगे। तो आप लोग इस वीडियो को छोड़ना मत। सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए उन दादा मियाँ के नाम पर और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये व्लॉग कैसा लगा। तो चले दोस्तों, आप लोगों को सीधे हम लोग लेकर चलते हैं दरगाह शरीफ पर।
और ये शब्बर भाई की लस्सी हमें मिल गई है, शब्बर भाई को हम लोग साथ लेके जा रहे हैं।
जो बे औलाद है वो मांगे, जो जिनकी दुआ कबूल नहीं है वो हो, जिनका जो मकसद हो वो हो, मतलब कैमरे के जरिए से
जी। कोई भी किसी भी मकसद से सिर्फ दरगाह को देख के ज़ियारत कर ले, इंशाअल्लाह उसकी दुआ कबूल हो जाएगी।
हाँ कबूल कबूल है तो हाँ चलिए और दिखाते हैं।
तो चलें फिर, अब हम लोग सीधे जा रहे हैं दरगाह शरीफ पर। तो दोस्तों फाइनली हम लोग उस जगह पर आ गए हैं जहाँ पर बेसब्री से जिस चीज़ का इंतज़ार था।
आइए दोस्तों आप लोग मेरे साथ भी इस जगह की ज़ियारत कर लीजिए। सबसे पहले आप लोग सलाम कर लीजिए, अस्सलाम वालेकुम अल कबूल। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं इस तरीके का गेट यहाँ पर मौजूद है और एक गेट अंदर भी है। तो दोस्तों ये वो जगह है जहाँ पर हम लोग आने वाले थे, जिस जो मेरा ड्रीम था, एक बार मैं आके यहाँ से जा चुका हूँ। वाकई में ये जगह बहुत ज़्यादा सुकून की है। Jinnato Ne Apne Hath Se जो चीज़ बनाई होगी तो लगाइए अंदाज़ा वो जगह कितनी ज़्यादा खूबसूरत होगी और हम लोग जब उसका नज़ारा करेंगे तो वो कैसा होगा। तो पहले आप लोग ड्रोन से पूरी जगह की ज़ियारत कर लीजिए, उसके बाद हम आप लोगों को सीधा अंदर जाकर पास से ज़ियारत करवाएंगे और हम और आप तमाम लोग मिलकर दुआ करेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। इससे आप लोगों को भी फैज़ मिलेगा, मुझे भी मिलेगा। मैं आप लोगों को ज़ियारत करवा रहा हूँ इतनी बेहतरीन जगह की, तो जाहिर सी बात है मुझे भी फैज़ मिलेगा, आपको भी मिलेगा। तो पहले आप लोग ड्रोन के कुछ शॉट देख लीजिए, उसके बाद वीडियो। तो दोस्तों फाइनली आप लोगों ने ड्रोन के सारे शॉट देख लिए, बड़ा मज़ा आया होगा। यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं। ये दो दरगाह यहाँ पर मौजूद हैं, इनके बारे में मेरे पास इल्म नहीं है, ये कौन से वली हैं इसके बारे में मुझे नहीं पता है। मैं अंदर की दरगाह के बारे में जानता हूँ जो यहाँ की मेन दरगाह है, जहाँ से आप लोग ज़ियारत करके फ़ैज़ हासिल करेंगे, जिस जगह के लिए हम लोग आए हुए हैं। तो आइए दोस्तों आप लोग मेरे साथ इस दरगाह की ज़ियारत कर लीजिए। तो चलें दोस्तों हम लोग सीधे अंदर चलते हैं। सबसे पहले एक बार आप लोग मिलकर कलमा शरीफ का विर्द कर लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। यहाँ पर गुल्लक मौजूद है, तो यहाँ पर आज दादा मियाँ मैं अपने नाम से कुछ नहीं डालूंगा, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं या आप लोगों के नाम से मेरे हाथ में कोई चीज़ है, थोड़े से पैसे हैं, मैं इनको इसके अंदर डाल देता हूँ। जितने लोग भी वीडियो देख रहे हैं सब आप लोगों के नाम से मैं इसको डाल रहा हूँ। ये ना सोचें कि आप लोगों के नाम से यहाँ पर कुछ नहीं पड़ा, मैं अपने नाम से यहाँ से जाते वक्त में कुछ डाल दूँगा। तो पहले ये हम आप लोगों के नाम से थोड़े से पैसे इसके अंदर डाल देते हैं। तो आइए दोस्तों आप लोग एक बार फिर से कलमा शरीफ का विर्द कीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अस्सलामु अलैकुम अल कबूल। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर लोग पैसे रख के जाते हैं, अभी भी यहाँ पर चादर के ऊपर पैसे रखे हुए हैं, ये किसी की अमानत है तो इसको हम लोग यहीं पर रख देते हैं। तो दोस्तों इस दरगाह की ज़ियारत आप लोगों को अभी मैं कराऊंगा, उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, यहाँ पर जिन्नातों ने ये चीज़ अपने हाथ से बनाई है। ये जो सारा पूरा इंटरफेस आप लोग देख रहे हैं ये Jinnato Ne Apne Hath Se बनाया है। आप लोग, मैं जानता हूँ दरगाह शरीफ की ज़ियारत करना चाहते हैं, दुआएं मांगना चाहते हैं, वो अभी आप लोग मांग लीजिएगा, लेकिन उससे पहले इस जगह की ज़ियारत कीजिए जो आज से हज़ारों साल पहले Jinnato Ne Apne Hath Se बनाई। कभी आपने कोई ऐसा पेड़ देखा है जिसके अंदर ईंटों से अंदर की चीज़ बनाई हुई हो? तो ये आप लोग इस चीज़ से अंदाज़ा लगाइए, ये जो चीज़ है पेड़ के अंदर ईंटें किस तरीके से पहुंची। कोई इंसान का काम तो ये हो नहीं सकता। Jinnato ने ये जगह इन दादा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह की इबादत के लिए बनवाई। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताता चलूँ, यहाँ पर ये एरिया पूरा जंगली एरिया था। अब से कुछ साल पहले जब यहाँ पर दादा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह तशरीफ़ लाए तो यहाँ पर ये अपनी इबादत किया करते थे, यहाँ पर इबादतों में मशगूल रहा करते थे, लोग आते थे इनसे फैज़ हासिल करते थे, ये लोगों की खिदमत किया करते थे।
तो यहाँ पर ऐसा हुआ कि जब आंधी आती है, बारिश आती है, तूफ़ान आता है, तो ना यहाँ पर कोई कमरा था, ना यहाँ पर कोई छुपने की जगह थी। तो यहाँ पर दादा मियाँ ने एक चिल्ला किया। चिल्ला होने के बाद इनके कब्ज़े में कुछ जिन्नात वगैरह थे जो इनकी खिदमत किया करते थे, अल्लाह की तरफ से मिलते हैं वो, तो वो दादा मियाँ की खिदमत किया करते थे। तो उन जिन्नातों को दादा मियाँ ने हुक्म दिया कि मेरे लिए इबादत गाह तैयार करो, ऐसी जगह तैयार करो जहाँ पर बैठकर मैं सुकून से इबादत कर सकूँ। तो ये जो जगह आप लोग देख रहे हैं ये Jinnato Ne Apne Hath Se Banayi है। इसका ऊपर से यहाँ पे अभी कुछ ही सालों में लोगों ने इसको अच्छे से कर दिया है ताकि ये किसी तरीके से ख़राब ना हो। लेकिन इसके अंदर जाने के बाद मैं इस पेड़ के नीचे जब आप लोगों को लेकर जाऊँगा तो आप लोग ख़ुद देखना, यहाँ पर आंधी आए, बारिश आए, तूफ़ान आए, किसी भी तरीके का एक भी बूंद पानी इसके अंदर नहीं जाता है। ये ज़िंदा करामात है। आज तक हज़ारों साल से आप लोगों के मकान आए, बने, बिगड़े, पूरी तरीके से टूट गए, लेकिन एक मकान की उम्र हद में हद सौ साल होती है। इससे ज़्यादा तो मैं मानूंगा ही नहीं कि किसी मकान की उम्र होगी, लेकिन इस जगह की उम्र हज़ारों साल है। आज भी ये वैसे ही है, उसी तरीके की ईंटें मौजूद हैं। मैं फराज भाई से कहूँगा कि एक बार ईंटें दिखाने की कोशिश करें। आप लोगों को ये ईंटें देखने में थोड़ी बड़ी लगती होंगी, लेकिन ये मेरी उंगली है, इस उंगली से आप लोग अंदाज़ा लगाइए ये ईंट कितनी बड़ी है। आप फराज भाई थोड़ा सा पास लेके आएँ इसको प्लीज़। अब ये देखिए आप, इतनी बड़ी उंगली है और इतना बड़ी ईंट है। ईंट का साइज़ इतना है जितनी बड़ी मेरी उंगली है, इससे बड़ी ईंट यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो ये उस दौर की ईंटें हैं जो यहाँ पर दादा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह के लिए तैयार की गई। और यहाँ पर एक सबसे बड़ी करामात मैं आप लोगों को बताऊँ, ये जो सुराग आप लोगों को दिख रहा है इसके अंदर बर्रों का छत्ता है। बर अभी मेरे सामने इसके अंदर गई, लेकिन किसी भी तरीके की बर यहाँ पर किसी को भी नुकसान नहीं पहुँचा। बर मतलब वो होती है ना जो काट लेती है, डंक वगैरह हो जाता है, सूज जाता है इंसान उससे। तो बर्रों का छत्ता इसके अंदर मौजूद है, इस पेड़ के अंदर आज भी ठंडक इसके अंदर मौजूद रहती है। हज़ारों सालों से ये चीज़ बनी हुई है। लोग इसके अंदर बैठकर दुआएं मांगते हैं, वो दुआएं अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से कबूल होती है। इससे ज़्यादा पाक जगह यहाँ एरिए में नहीं है, क्योंकि ये जगह दादा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह के लिए इबादत के लिए बनाई गई और प्लस जिन्नातों ने बनाई। जिन्नातों की हाथ की चीज़ आज के दौर में कहीं मौजूद है, लेकिन आज भी यहाँ पर ये चीज़ मौजूद है। ये ज़िंदा करामात है और इसके अंदर बैठकर जो भी दुआ मांगी जाती है इन दादा मियाँ के सदक़े में कबूल होती है, क्योंकि जितनी नमाज़ें और जितनी इबादतें इसके अंदर पढ़ी गई हैं इतनी आज तक कहीं पर भी नहीं पढ़ी गई। तो आइए मैं आप लोगों को इस चीज़ के अंदर ले जाकर ज़ियारत करवा देता हूँ, उसके बाद दुआ मांग लेते हैं, फिर उसके बाद में मैं आप लोगों को दरगाह शरीफ की ज़ियारत कराऊँगा। आप लोग ये भी देखना, इससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फैज़ हासिल होगा। तो चले अब हम लोग सीधे इस इबादत गाह के अंदर चलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक बार इसके अंदर आके जा चुका हूँ, काफ़ी ज़्यादा सुकून की जगह है। तो आइए दोस्तों आप लोग मेरे साथ अंदर आ जाइए। तो दोस्तों ये इबादत की जगह है। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पर दिखाऊँ, मैं इससे पहले यहाँ पर आया था, आके चला गया था, कुछ चीज़ें मैं इसके अंदर लिख के गया था, वो चीज़ें आज भी इसके अंदर लिखी हुई हैं। और जिस दिन से मैंने इसके अंदर लिखी हैं उस दिन से मेरे चैनल में भी बरकत हुई, मेरी कमाई में भी बरकत हुई और मेरे घर में सारी परेशानियाँ भी ख़त्म हो गई। तो इसके अंदर लोग अपनी मुरादें लिख के जाते हैं। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा मैं क्या लिख के गया था इसके अंदर। चलें वो चीज़ तो और है, अंदर से भी आप लोगों की ज़ियारत करवाऊंगा, लेकिन ज़ियारत बाद में करेंगे। पहले आप लोग इस चीज़ को देख लीजिए और हम और आप तमाम लोग इस पाक जगह, आप बड़े किस्मत वाले हैं अगर इस जगह को देख रहे हैं। ये जगह किसी को नसीब नहीं होती है, यहाँ पर बैठ के जो भी दुआ मांगी जाती है वो कबूल होती है। तो अब मैं आप लोगों के लिए इस जगह पर बैठकर, इस पाक जगह पर बैठकर दुआ करता हूँ। तो आइए आप और हम तमाम लोग मिलकर दुआ किए देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक वजीफ़ा कर लेते हैं जो मेरा खुद का वजीफ़ा है। मैंने आप लोगों को बताया था, कई वीडियो में बता चुका हूँ कि एक अल्लाह तबारक व तआला का पाक नाम आता है या रब्बना, उसको पांच बार पढ़ के जो भी शख्स जो भी दुआ मांगता है वो दुआ कबूल होती है। तो आज हम इतनी पाक जगह पर बैठे हुए हैं तो क्यों ना उस वजीफ़े को करें, उससे ये होगा कि वजीफ़ा भी हो जाएगा, दुआएं भी कबूल हो जाएंगी। तो सबसे पहले हम लोग तीन मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेते हैं, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला अली सय्यदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। या अल्लाह या रहमान या रहीम, मेरे मौला इस पाक जगह पर मैं बैठा हुआ हूँ। सबसे पहले तो तेरा लाख लाख शुक्र है तूने मुझे ये जगह दिखाई। मेरे मौला इस जगह की बरकत से जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं इनके साथ साथ हमें भी इस जगह की रहमतों और बरकतों से माला माल फरमा। ऐ अल्लाह, जिस इंसान ने जिस भी मकसद के लिए इस वीडियो को खोला, मेरे मौला उस इंसान की हर दुआ को कबूल फरमा ले। या अल्लाह, जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोगों के घरों में खैर बरकत अता फरमा, तमाम मुसलमानों की हिफाजत फरमा। और ऐ अल्लाह, जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं इनके बिगड़े काम बना दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आप लोग कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें, क्या मालूम किसकी ज़बान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। आइए दोस्तों, अब मैं आप लोगों को अंदर से इस चीज़ की ज़ियारत करवा देता हूँ। आप लोग यकीन भी नहीं करेंगे ये किस तरीके का बना हुआ है। आइए आप लोग मेरे साथ। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये वो जगह है जो Jinnato Ne Apne Hath Se Banayi है। यहाँ पर लोग अपनी अपनी मुरादों को लिख के जाते हैं। जैसा कि आप लोग ये देख रहे हैं, मैंने यहाँ पे लिखा था GS world YouTube channel चल जाए, इस तरीके से मैं लिख के गया था। उस दिन से इतनी बरकत और इतनी रहमत है चैनल में कि मैं बता भी नहीं सकता। यहाँ पर कोई भी इंसान आए तो वो यहाँ पर ये लिखा हुआ ज़रूर देखे। तो दोस्तों यहाँ पर लोग इस तरीके से अपनी मुरादों को लिख कर जाते हैं। मैं आप लोगों को एक बार खड़े होकर दिखा देता हूँ। इस तरीके से आप लोग देखिए, लोगों की ये मुरादें होती है। इस तरीके से लोग अपनी अपनी मुरादों को लिख कर जाते हैं और यहाँ बहुत सुकून मिलता है। ये आप जो देख रहे हैं राउंड राउंड ये पेड़ की जड़ें, आप लोग खुद अंदाज़ा लगाइए एक इंसान इस तरीके से बना सकता है, ये तो एक जिन्नाती बना सकता है। तो आप लोग सोचिए कितनी बेहतरीन जगह है और कितनी खूबसूरत जगह है। यहाँ पर बैठकर बहुत ज़्यादा सुकून भी मिलता है। और ये देखिए यहाँ पर लोग चिराग बत्ती भी करते हैं, हमेशा यहाँ पर रोशनी रहती है, ये चिराग हमेशा जलता है। जिन्नातों ने ये चीज़ अपने हाथों से बनाई है। ये गोल गोल जिन्नातों के हाथों की उंगली के निशान है इस तरीके के। अब आप लोग अंदाज़ा लगाइए जिन्नात किस तरीके से इसमें काम करते होंगे। और मैं आप लोगों को ये चीज़ दिखाऊं, इसके अंदर ये जो काला काला हो गया है ये इस चिराग के धुएं की वजह से हुआ है। तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत जगह है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगता है यहाँ पर। इस तरीके से आप लोग देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, बहुत ज़्यादा आप लोगों को सुकून भी मिलता होगा। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर। लेकिन जिन्नातों के हाथ की चीज़ आप लोगों ने आज कई दिनों में देखी होगी और कुछ लोगों ने तो देखी भी नहीं होगी। तो ये देखिए ये इस तरीके की इबादत गाह है। एक बार मैं आप लोगों को पीछे निकल के दिखाता हूँ, तब आप लोग अंदाज़ा लगाएंगे। आप लोग ये ऊपर से तो आप लोगों ने ज़ियारत कर ली, ऊपर से तो देख लिया। अब आप लोग ये देखिए इस तरीके से इसके अंदर निकल के आया जाता है, बिल्कुल इस तरीके की इबादत गाह इसके अंदर मौजूद है।
ऐसे करके इसके अंदर बैठा जाता है। ये इसके अंदर का दरवाज़ा है और ये ईंटें वगैरह हैं जो पेड़ के अंदर मौजूद हैं और ये जस्ट बराबर में दरगाह शरीफ है। तो दोस्तों आप लोग दुआओं में भी शामिल हो गए, इस इबादत गाह की आप लोगों ने ज़ियारत भी कर ली। अब आप तमाम लोग उस हस्ती की ज़ियारत भी करना चाहते होंगे जिसके लिए ये इबादत गाह तैयार हुई। तो मैं आप लोगों को उन दादा मियाँ की ज़ियारत करा देता हूँ। सभी लोग, मैं आप लोगों से फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि जिस वक्त में आप लोग इस दरगाह शरीफ की ज़ियारत करें, अपने दिल में अपने मकसद को रखें, अपनी दुआएं मांगते रहें, साथ के साथ कलमा शरीफ और दुरूद पाक का विर्द करते रहें। तो आइए दोस्तों, मैं कैमरा पकड़ के आप लोगों को एक बार इस दरगाह शरीफ की ज़ियारत करा देता हूँ। तो दोस्तों ये वो दरगाह शरीफ है जिसकी आप लोग ज़ियारत करने वाले हैं। ये दरगाह शरीफ कहाँ पर मौजूद है वो भी मैं आप लोगों को अभी इसी वीडियो में बता दूंगा। आप लोग अगर आना चाहें यहाँ पर आ सकते हैं। ये बड़ी नायाब चीज़ है, कहीं पर मिलती नहीं है। तो आप लोग जाहिर सी बात है इसको देखना चाहते होंगे अपनी आंखों से इबादत गाह को, तो इसका पूरा एड्रेस मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो आप लोग उससे पहले इस दरगाह शरीफ की ज़ियारत कर लीजिए। सभी लोग एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लीजिए और साथ के साथ कॉमेंट बॉक्स में माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह लिखते रहें। तो प्यारे दोस्तों ये वो दादा मियाँ हैं जिनकी आप लोग ज़ियारत कर रहे हैं। इनके सदक़े में आप लोग जो भी दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला कबूल हो जाएगी। इस तरीके की यहाँ पर दरगाह मौजूद है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत तरीके से बनाई है। आप लोगों ने इससे पहले और भी दरगाहें देखी होंगी, लेकिन इस तरीके से इतनी छोटी सी दरगाह ऐसे करके बंद हुई हुई आप लोगों ने अभी तक नहीं देखी होगी। उम्मीद है आप लोगों ने अपनी दुआएं मांग ली होंगी। जिन लोगों ने अभी तक दुआएं नहीं मांगी हैं वो इन दादा मियाँ के सदक़े में इस तरीके से दुआ मांगे कि या अल्लाह इन दादा मियाँ के सदक़े में मेरा फला बिगड़ा काम है, मेरी फला हाजत है, उसको कबूल फरमा ले। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इनके सदक़े में मांगी गई दुआ रद्द नहीं जाती है। तो आप लोग अपनी अपनी दुआएँ मांगें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका बेड़ा पार हो जाएगा। तो ज़रूर सभी लोग अपनी अपनी दुआएं मांग लें। तो दोस्तों आप लोगों ने इस जगह की ज़ियारत कर ली। अभी आप लोगों ने इबादत गाह देखी थी, जिस इबादत गाह की अभी मैं बात कर रहा था असल में वो आगे से देखी थी। अब आप लोग पीछे से एक बार इबादत गाह देख लीजिए। इस तरीके की इबादत गाह यहाँ पर मौजूद है पेड़ के अंदर। मैं आप लोगों को एक बार कैमरा पकड़ के ज़ियारत करवा देता हूँ। तो ये देखिए आप लोग, इस तरीके की इबादत गाह इसके अंदर मौजूद है। ये Jinnato Ne Apne Hath Se Banayi है। इस तरीके की ईंटें पेड़ की जड़ में आज भी मौजूद हैं। हज़ारों साल पुराना ये पेड़ है। आप लोग इस चीज़ से अंदाज़ा लगाइए, आज भी इस पेड़ पर जिन्नातों का असर है। आप लोग इन ईंटों को देखिए, ये Jinnato Ne Apne Hath Se Banayi है ईंट। ईंट भी जिन्नातों की बनी हुई है। ऐसे आप लोगों को ये ईंट थोड़ी सी बड़ी लगती होगी, मैं आप लोगों को ठीक से दिखाता हूँ अभी। ये ईंट आप लोग ये देखिए, मेरी उंगली है, उंगली के इतनी बड़ी ये ईंट है। तो ये जिन्नातों के हाथ की बनी हुई ईंट है। आज भी जिन्नात यहाँ पर रहते हैं, आज भी जिन्नातों का असर है। यहाँ पर जो भी दुआ मांगी जाती है वो कबूल होती है। इस पेड़ पर आज भी जिन्नातों का असर है। बड़े अदब एहतराम के साथ में यहाँ पर ज़ियारत के लिए आया जाता है और बड़ी अदब एहतराम के साथ में यहाँ पर ज़ियारत की जाती है। यहाँ पर जाने के बाद में तौबा भी की जाती है, माफ़ी भी मांगी जाती है, कहीं हमसे कोई गलती ना हो गई हो। तो ये पेड़ आप लोग देखिए, हज़ारों साल पुराना पेड़ है। आप लोग इसकी ज़ियारत कर रहे हैं तो अपने आप को बड़ा किस्मत वाला मानिए। बहुत ज़्यादा खूबसूरत जगह है ये। तो दोस्तों आप लोगों ने इबादत गाह की भी ज़ियारत कर ली, दादा मियाँ की भी ज़ियारत कर ली। अब आप लोग मुझसे जो हरदम सवाल करते हैं कि सलमान भाई एड्रेस डाल दिया करें कहाँ पर ये दरगाह शरीफ मौजूद है, तो डिस्क्रिप्शन में पूरा एड्रेस लिखा हुआ है। उसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताऊँ, ये ज़िला pilibhit उत्तर प्रदेश में आप लोग आ जाएंगे तो एक ब्लॉक पड़ता है, ब्लॉक Amaria. Amaria आने के बाद में Amaria में जो पेट्रोल पंप है, मैरिज हॉल वाला जो रास्ता है, पेट्रोल पंप के पीछे से रास्ता आया है, उस रास्ते पर आप लोग निकल कर आएंगे तो Amaria से दो किलोमीटर पेट्रोल पंप वाले पीछे रास्ता पर आप लोगों को ये दरगाह शरीफ मिल जाएगी। आप लोग आएँ और इस दरगाह शरीफ की ज़ियारत करें। अगर आप लोगों को ये दरगाह शरीफ नहीं मिलती है तो आप लोग ग्राम अमखिड़िया, जिला pilibhit, उत्तर प्रदेश में आ सकते हैं। वहाँ पर मेरा घर मौजूद है। आप लोग चाहें तो मुझसे मुलाकात कर सकते हैं, मैं आप लोगों को खुद यहाँ दरगाह शरीफ पर ज़ियारत के लिए ले आऊँगा। उम्मीद है इससे ज़्यादा हेल्प आप लोगों की और मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें। और मैंने सदका जारिया की नीयत से ये वीडियो आप लोगों तक पहुंचाया। अब आप लोग अगर इस सदका जारिया को जारी रखना चाहते हैं, खुद भी नेकियां कमाना चाहते हैं, दादा मियाँ की दूसरे लोगों को ज़ियारत कराना चाहते हैं, ये जिन्नातों के हाथ की बनी हुई चीज़ को लोगों तक पहुँचाना चाहते हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। और कुछ नहीं चाहिए, हाथ जोड़ के गुजारिश है, सभी लोग कुछ लोगों को शेयर ज़रूर करें। ये चीज़ें हमें नसीब नहीं होती हैं, तो हर जगह इस वीडियो को शेयर कर दें। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इन दादा मियाँ के सदक़े में इस वीडियो, इन दादा मियाँ के नाम पर इस वीडियो को एक लाइक कर दें। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। और प्यारे दोस्तों, अभी आप लोग कहीं जाइए मत, हमने आप लोगों की स्क्रीन पर दो ऐसी वीडियो लगा दी हैं। ये दोनों वीडियो आप लोगों के बहुत काम आने वाली है। आप लोग इन दोनों वीडियोस को ज़रूर देखें। नीचे ये जो गौस पाक के रोज़ा मुबारक का पत्थर आ रहा है, इसकी खाली आप लोग ज़ियारत कर लेंगे, सिर्फ इस पत्थर को देख लेंगे तो बिगड़े काम बन जाएंगे। तो आप लोग इस पत्थर की ज़ियारत करने के लिए इस वीडियो पर अभी क्लिक करें, इस वीडियो को देखें, समझें, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, यहाँ पर अभी क्लिक करें।